वार्ट्स आप गाईज सवाहत है आपको इस चैनल पर और आज हम बात करेंगे Digital Marketing के बारे में तो घूरार्ट गाईज अब जो वीडियो आने वाले है कुछ ऐसे वीडियो आएंगे जिसले आपको Digital Marketing बारे में एडवर्टाइजमेंट कैसे करें, फेजूक में एडवर्टाइजमेंट कैसे बनाएं, वीडियो की एडिटिंग कैसे करें, और e-commerce website, तो इन सारी चीज़ों का full to knowledge मिलने वाला है आपको इन वीडियो में, तो one by one वीडियो आएंगे, आप देखो मैं वीडियो के कुछ topic बता आउँगा, तो आज पहला वीडियो है, और digital marketing आपको free में सिखाया जाएगा, है ना कोई चार्ज नहीं हो उसका, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, आज content creation की, guys देखो, आप अगर कोई website बनाने चाहते हैं, ब्लॉग है आपके पास, और आप अगर text की बात करते हैं, text content, हम आप Google पे बहुत सारे topic मिल जाते हैं, वहाँ पे आप search करते हो, how to study, तो बहुत सारे topic आजाएंगे, और आप उनको read करो, और उससे आप knowledge लो, तो ये content है, अब इस तरह की अगर आपकी कोई website है, आपका कोई blog है, तो आपको कैसे बनाना है, उस content को कैसे create करना है, उसी को मैं पुरा form में बताऊंगा, क्योंकि याँ देखो, अगर हम बात करते हैं content की, तो आप कह रहे होगी कि content की क्या जरुत हम तो Google से copy मार के और उस content को डाल सकते हो, लेकिन ये विल्कुल wrong तरीका है, इसे में अगरवर हो जाएगा, आपका copyright claim आके आपका पुरा blog, website बन्द हो जा आपका content है, वो idea form में हो सकता है, video form में हो सकता है, और text form में हो सकता है, यहाँ पर हम text form के बात करते हैं, text आपको अगर बनाना है, blog में post करना है, आपका free का blog है, तो उसमें भी आप content post करोगे, लेकिन किसी का copy करके और उसको paste कर दोगे, तो वो गड़वर हो जाएगा, अब आपके content की बज़े से आपके post आपके blog में लोग आ रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी चीज़ है कि आपने इस तरह का content बनाया कि आप customer को attack कर पा रहे हो अपनी content से, अब देखो कभी बड़ी बड़ी company आपको call नहीं करती, phone नहीं करती, like OYO हो गया, like OYO हो content किया, कि आपने उनका content देखा और वहाँ पर विजिट करने चले गया, और सीधा आपने shopping कर ली product को वभाय कर लिया, तो उनका content इस तरह से था, है ना, तो इसी तरह call to action करने आपको सीधा, मतलब content इस तरह होना चाहिए, आपका, कि customer आपकी content को देखके आ जाए सीधा, कुछ value है, लोगों को कुछ उसमे gain हो रहा है, लोगों का फायदा हो रहा है उस content से, तो आपका content चल जाएगा, दूसरा emotion, आपने कितना emotion create किया है, कितना दिल से जुड़ने वाली बात कर दिया है, अपने writing में, कितना अपने post में, कितना अपने पोस्ट में, कितना heartly touch up किय है, उसमें, वो भी एक बहुत मायने रखता है, आपके content में, तीसरा है trust, तो guys, आप अपने अगर line में, उसमें एक अच्छे line एड़ कर देए, तो trust की, मतलब content सही है, और आपके उसमें trust है, बहुत अच्छे से, आपके content में trust रहेगा, तो आपका content लोग वैसे ही बहुत अच्छी तरीके से, तो इन सारी चीजों का होना बहुत ज़रूरी है, आपके content create करते time, आप business ध्यान दें, कि आपको किस तरह से content का pattern मनाना है, एक उसका pattern होता है, तो वो pattern मैं आज बताऊँगा, आपको अभी system पे लेके चलूँगा, pattern बताऊँगा किस तरह का pattern होन होना चाहिए, आपको blog में post करने लिए, तो वो content किस तरह से ready करें, आगर आप अपनी website में text content post करते हो, कोई हना, तो उसको किस तरह से, किस form में होना चाहिए, इन सब चीजों को, अभी मैं बताऊँगा थोड़ा सा, तो system पे चलते हैं, तो गई, जैसे आप यहाँ पे आप content creation की जब बात करते हैं, content हमको create करना है, तो आपको content create करने के लिए ऐसी चीज़ें आपको google से ही निकालना है, और आपको भी खुद से type करना होगा, लेकिन हम अभी यहाँ पे बताएंगे, आपको google से कैसे निकालना है, सारे content को कैसे type करना है, कैसे निकालना है, तो guys, अग यहाँ पे देखो, यह business idea के बहुत सारी है, यहाँ पे अलग-लग sites आ जाएंगी, तो हम इनको new tab में open कर लेंगे, अब यह new tab में हमने open किया, और यहाँ से आपको content create करना है, यहाँ पे आपका शुरू हो गया content writing, आप देखो, यहाँ पे आपका यह हो जाता है heading, ठीक है, त यहाँ पे इसको copy कर लो, word में जाओ, इसको paste कर लो भई, इसके बाद यहाँ पे नीचे जाते हैं, अब देखो, इसी को same to same copy आपको नहीं करना, यहाँ पे आप यह points देख लो, आपको क्या क्या है, यह point है first, और इसके बाद दूसरा point यह है, तो आप इन सब points को लिखते ज मैं आपको example के तोर पर ज्यादा points नहीं बताऊंगा, कुछ-कुछ points बताऊंगा, इनको up-down कर सकते हो, उपर नीचे, दूसरा point हो गया, इसके बाद यह तीसरा point हो गया, तो इसको यहाँ पे, तो मान के चलो हमको 5 point बनाने कर सको, 5 idea देना था business के, तो हमने 5 idea यहाँ पे बन marketing, अब गाइस देखो, यह हमारे points हो गया, headings, और इनमें हमको content लिखना है, अपने खुद से, हम किसी का copy नहीं करना चाहते, और ना करेंगे, ठीक है, चलो, तो सबसे पहले यहाँ पे है, अब यह सारे points जो है, आपको, गुगल से हम copy कर सकते हैं, like देखो, जैसे first 12 point कहा था, तो इनको लिख लो आप पूरा, copy कर लो, no issue, अभी आँगे माँ, इसका process भी बताऊँगा, इसको change कैसे करना है, ठीक है, तो one by one, दूसरा कहा था, यह था, तो मैं दो ही कर रहा हूं, of real, अब देखो, हमारे यह content बना, इनको भी हटा देते हैं, इतना है, ठीक है, हमको यह post करना है, जैसे मान के चलो, तो आपका content यह जो है, 75 ideas की जो है, two ideas for business, अभी दो है हमारे पास, ठीक है, आप यहाँ पे line by line कितने भी idea लेख सकते हो, तो दो हम बनाए, ठीक है, इसको mistake जो है, पूरा control सी करके, इसको पूरा copy करेंगे, इसके बाहर, जो हमारा एक website है, तो अभी मैं आपको first of all बता दूँ आपको कुछ points, guys, देखो, content create करते टाइम, आपका, आपको content create करते टाइम, यह जो चार major, चार major effects से उनको आपको ध्यान में देना है, content create करते टाइम, आपको यह चार चीज़े बहुत ध्यान में देना है, सबसे पहले है content curation, आपको content कैसे बनाना है, कैसे curate करना है, अलग-अलग website से निकालके, यह देखो, यह different website है, तो अलग-अलग website से आपको content निकालना है, और उसको सब mix-up करके, सब चीज़ों का mix-up करके, उनकी spelling change करना है, आपको, और वो spelling कैसे online change करते हैं, वो भी मैं आप को अभी बता देता हूँ, ठीक है, हमको यह website दो जाना है, इसमाल SEO Tools की website पर जाना है, और यहाँ पर article free writer पर click करना है, तो जैसे article free writer पर click करोगे, तो आपको यहाँ पर यह option आ जाएगा, तो यहाँ पर आर देखो कुछ premium होते हैं, कुछ premium होते हैं, तो हम इनको अगर यहाँ पर rewrite करते हैं, तो अभी देखो यह rewrite होके, आपका answer निकल के आएगा सामने, पूरा blog change होके, यह देखो change हो रहा है, तो यह जो post है, आपकी बन के आएगी पूरी, आप इसको अपने blog पर डाल सकते हो, इस पर कोई copyright नहीं आएगा, क्योंकि यह यहाँ पर सारे bots को change कर देता है, अभी इसमें भी आपको पूरा check करना होगा, ऐसे ही सी के post नहीं कर सकते हैं, हम इसको अभी देखेंगे, यहाँ पर content creation होगे, इसके बाद हम content को building करते हैं, फिल literature check, इसके बाद flow check, content क flow कैसा है, यह सारी चीज़ों को check करके हम अपने content को create करेंगे, और उसके बाद हम content को post करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, हमने जो content निकाला था, तो हमारा जो content था, यह जो words change हो गया है, हमारे, यहाँ पर देखो, the point, original word यहाँ पर the point था, the purpose हो गया है, तो यहाँ से यह क्य तो यह सारी चीज़ें बनके आई, अब हम इसको download कर सकते हैं, या copy मार सकते हैं, फिर से, हमने फिर से इसको copy किया, word में paste किया, यह सारी चीज़ें, ठीक है, अब हमारे यह था, heading थी, इसको हमने heading बनाया, और हमारे जो points थे, वो सब चीज़े बना के आपको अपने हिसाब स इसको post करना है, अपनी website और blog पे, तो इसी तरह आपको content बना के फिर हम publish कर देंगे, अपने website और, ठीक है गाई, तो आपको यहाँ पी इस तरह से अपने blog पे अपनी content को post करना है, content बनाते टाइम, आप सारी चीज़ों का बिसेज ध्यान दें, कि कहीं से copy न करें, कहीं से कि और content बनाते टाइम, आप points को बिसेज ध्यान दे, point बनाते टाइम, आप कुछ content अपने से लिखे, अपने mind से लिखे, ऐसा नहीं कि आपने पूरा copy पेच्टी मार रहे हैं, तो यह गडबड होगा, कुछ points अपने दिमाग से लिखो, अपने आप से content को लिखो, और उसको publish कर में आगी होगी, कि content कैसे create करना है, और digital marketing का यह पहला वीडियो है, और one by one मैं सारी वीडियो लगँगा, और आपको knowledge दूँगा, अगर आप channel पे नए हो तो subscribe कर लो, क्योंकि ऐसे video one by one आएंगी, और आप digital marketing बारे में काफी कुछ knowledge गेन करने वाले हो, इस channel पे, तो guys I hope आप दो कि दो इनक्स वाधिए, जये ने का स κιன करना है, सबस्एए कर दो स्यलिके दोगा.